चलिए सभी लोग आंसर दें इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सामने आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा। भाई किसी को कोई डाउट हो तो आप लोग पूछें जरूर। हाँ चलिए क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का, जरा बताइए फटाफट से। अरे क्या आंसर आएगा, कोई तो बता दो, गलत सही कुछ तो निकल रहा होगा। और सिग्नल सेकंड HARMONICS की वैल्यू बतानी है, सिग्नल थोड़ी बताना है। अच्छा जीरो वोल्ट, वेरी गुड। हाँ, न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी जो भी आएगी, zero one two three four five six जो भी आएगी न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी। और ना निकला किसी का? हंड्रेड वोल्ट, वेरी गुड। मुझे नाम ही देखने पड़ेंगे, नहीं क्यों भाई पूर्णिमा जी कितना आ रहा है? निशा है, नेहा है, श्रुति जी भी हैं, अजय हैं, रोहित जी ने तो दे दिया, अंजलि जी क्लास में हैं, चित्रा जी हैं, सुमन है, कुंदन ने भी आंसर दे दिया है। क्यों भाई बाकी लोगों का नहीं हो रहा है क्या? Zero volt, zero volt, very good. Zero volt की तरफ ज्यादा लोग जा रहे हैं मतलब। हाँ एक्सपोनेंशियल रिप्रेजेंटेशन नहीं, रिप्रेजेंटेशन नहीं बताना, अपने को वैल्यू बताना है, ठीक है, हम लोगों को वैल्यू बताना है। अच्छा एक बात बताओ, तुम ना मार खाओगे, एक्सपोनेंशियल कैसा आ जाएगा देखना जरा, सिग्नल साइनसोइडल है और तुम बात कर रहे हो एक्सपोनेंशियल की, कहां से एक्सपोनेंशियल आ जाएगा?
Zero point two volt, very good. अब देखो जरा, ठीक है, यही तो चेक कर रहे थे हम, इसका मतलब तुम्हें समझ नहीं आया अभी तक कुछ भी सही से, तुक्के मार रहे हो, मतलब वो बचपन में कहते थे ना तुक्के मार रहे हो, वही कर रहे हो तुम भी, ठीक है। देखो अब हमारे साथ देखिएगा ध्यान से कि आपको करना क्या था। हमें सिग्नल दिया कि V T is equal to ten sine two pi T, ठीक है। तो वैसे तो हमें देख के ही पता है कि साइन सिग्नल है, साइनसोइडल सिग्नल है, हमें बनाने की जरूरत भी नहीं होनी चाहिए थी। अगर हमारा साइनसोइडल सिग्नल है तो कैसा होता है, ऑड होता है, हमें पता है ये ऑड सिग्नल होता है, ठीक है। फिर भी देखो अगर हम इसको ग्राफिकली देखते हैं, ग्राफिकली देखते हैं इसको तो कैसे आएगा, ये t, ठीक है, ये v of t, तो भाई साइनसोइडल सिग्नल है तो कुछ ऐसे ही बनेगा, ऐसे तो आएगा, ठीक, ऐसे रिप्रेजेंट होगा। और इस रिप्रेजेंटेशन के साथ आप जानते हैं कि भाई टेन गिवन था तो ये आ गया प्लस टेन, ठीक है, नीचे आ जाएगा आपका माइनस टेन, ठीक है, ये हो गया हमारा ओरिजिन इस तरह से। ये हमारा एक टाइम पीरियड आ गया टी, यहाँ टाइम पीरियड आ गया आपका माइनस टी, ठीक है, अरे ठीक है ना इतना। तो इस सिग्नल को देखकर क्या ये क्लियर नहीं हो रहा है? अगर हम यहाँ से देखें तो ये सिग्नल देखते ही एक बात क्लियर हो रही है कि सर सही तो है, ये सिग्नल जो हमारा है ये आपका रियल है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं इसे देखकर तो इसे देखकर एक बात क्लियर हो रही है कि सर जो हमारा ये सिग्नल है v of t, ठीक है, ये रियल सिग्नल है पहली बात, ठीक है। और कैसी बात है आपका रियल है। और दूसरी बात इसका मिरर इमेज देखते हैं, पलट कर देखते हैं, और वैसे हमें पता है कि साइन हमारा ऑड फंक्शन होता है, ठीक है, तो रियल है एंड कैसा है आप लोगों का ऑड फंक्शन है। तो रियल और ऑड तो यहाँ से क्लियर हो गया कि ये कैसा हमारा रियल है और रियल के साथ हमारा ये ऑड भी है, ठीक है, this is real and odd. तो रियल एंड ऑड हो गया। दूसरी बात अब अगर हम यहीं से देखते हैं कि FOURIER SERIES coefficient C of n, तो सी ऑफ एन की अगर हम लोग बात करेंगे तो this is odd था, तो ये कैसा आएगा हमारा इमेजिनरी एंड ऑड निकल कर आ जाएगा कि FOURIER SERIES कोफिशिएंट जो रिस्पेक्टिवली होगा वो इमेजिनरी एंड कैसे होगा आप लोगों का ऑड होगा। तो इमेजिनरी एंड ऑड होगा तो इससे एक और रिजल्ट निकल कर आ गया कि ऑड है तो इसका मतलब भाई ए नॉट जीरो होगा, ठीक है। फिर इसी तरीके से एक और रिजल्ट निकल के आ जाएगा कि सर हमारा जो ए एन होगा वो भी जीरो होगा, ठीक है। यहां से हमने क्या कहा कि सर ए एन भी जीरो होगा, ठीक है। अब ए एन जीरो होगा तो इसका मतलब हमारा यहाँ से हमने कहा भी था कि ये ऑड है, तो ऑड है तो बी एन जीरो नहीं होगा, भले ही बी एन कैसे होगा आपका नॉन जीरो होगा। और बी एन का वैल्यू अगर मैं यहाँ पर अब आप लोगों को क्लियरली लिखकर दिखा भी दूं तो बी एन का वैल्यू क्या होता था, this is equal to two by T, ठीक है, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर टी तक, और ये आता था एक्स ऑफ टी, और यहाँ पर क्या होता था आपका sine of n omega naught T. भाई ऐसे तो वैल्यू लिखते थे हम लोग, और this is D T.
ऐसे तो लिखते थे। तो इसमें मैं, मतलब आपका जो अभी तक हम लोग देख रहे थे, जिस बात को हम कह रहे थे, इसीलिए तो कह रहे थे, तो इसका मतलब सिर्फ कौन सी टर्म आएगी आपकी, साइन वाली टर्म आएगी, आएगी जब सिर्फ बी एन प्रेजेंट है, बाकी तो दोनों जीरो हैं, तो सिर्फ आपका साइन वाला टर्म आएगा पूरी FOURIER SERIES में, पहली चीज। अच्छा, अब दूसरी बात आती है इसकी कि ये हाफ वेव सिमेट्री को फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो हमें सिंपल क्या करना है, we of T था हमारा, अब ये देखो जरा, इस we of T को अपने को क्या कर देना है, टी बाई टू से शिफ्ट कर देना है। तो T plus T by two मैं कर देता हूँ। अब सिग्नल शिफ्ट कैसे करते हैं उसके लिए आप पहले चैप्टर पर जाइएगा। ये हमारा half time period T by two, यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो this is minus T by two, ठीक है। तो टी बाई टू से शिफ्ट करना है, मतलब ये डब्बा उठकर आ जाएगा यहाँ, ये चले जाएगा पीछे। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब क्या है कि अब जो सिग्नल बनकर आएगा वो कुछ ऐसे बनकर आएगा, यहाँ से फिर ऐसे, फिर ये ऐसे, ठीक है। और यहाँ से ये कैसे चले जाएगा, this is ये आपका इस प्रकार से। हाफ टाइम पीरियड हमने क्या कर दिया, सिग्नल का शिफ्ट कर दिया। अच्छा, एक और बात याद रखना, किसी भी सिग्नल की अगर आपको हाफ वेव सिमेट्री चेक करनी है तो वो बाई डायरेक्शनल होना जरूरी है, वो, वो आपका पॉजिटिव भी होना चाहिए और नेगेटिव में भी होना चाहिए। एम्पलीट्यूड में कोई चेंज नहीं आता है, पहले भी टेन था अब भी टेन है, ठीक है। यहाँ ये आ गया आप लोगों का ओरिजिन पॉइंट जीरो। अब देखो जरा इस सिग्नल को अगर हम लोग देखें तो इसका अगर हम रिवर्सिबल करते हैं, इसके अगर हम मिरर इमेज लेते हैं वो, तो यहाँ से कैसा आएगा कि ये आप देख सकते हैं कि इसको अगर हम देखें तो अगर हम इस सिग्नल का रिवर्स कर दें तो क्या यही सिग्नल नहीं बन रहा है, एग्जैक्टली बन रहा है। तो इसका मतलब हमने जो रिप्रेजेंटेशन देखा है ये हमारा किसका आ जाएगा, माइनस ऑफ वी टी। और अगर ऐसा हो रहा है स्टूडेंट, आपका ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो इसका मतलब यहाँ से क्या निकल गया आपका, हाफ वेव सिमेट्री फॉलो हो रही है, ठीक है। और हाफ वेव सिमेट्री फॉलो हो रही है तो इसका मतलब यहाँ से क्या निकल के आ गया कि सिर्फ क्या प्रेजेंट होंगे यहाँ पर, ऑड HARMONICS प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो क्या कहा स्टूडेंट आप लोगों का कि यहाँ से क्या निकल के आया आपका, only odd harmonics present, odd harmonics present होंगे, HARMONICS, ठीक है, प्रेजेंट होंगे। और किसके, साइन, साइनसोइडल फंक्शन के, only odd harmonics of sine function. अब जरा अपने क्वेश्चन पर आओ। क्वेश्चन ने चालाकी कहाँ चली, क्वेश्चन ने चालाकी चली, ध्यान से देखना। उसने हमें पूछा क्या, सेकंड HARMONICS, ठीक है, सेकंड HARMONICS पूछ रहा है स्टूडेंट, ये बहुत समझदार निकला, इसने सेकंड HARMONICS पूछा। अब सेकंड HARMONICS पूछ रहा है मतलब आपका n is equal to two पर पूछ रहा है, और n is equal to two पर पूछ रहा है, और हम नीचे लिख चुके हैं इस बात को अभी कि हमारे पास सिर्फ कैसे HARMONICS आएँगे, सिर्फ और सिर्फ ऑड HARMONICS आएँगे। तो सेकंड अगर हम टू को देखें तो टू तो हमारा क्या है, अगर हम जनरली बात भी करते हैं तो भाई ये टू क्या हमारा है, ये तो हमारा क्या है, एक इवन नंबर है।
ठीक है, तो इवन HARMONICS तो आने ही नहीं है, तो इवन HARMONICS आना ही नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा स्टूडेंट आपका कि आपको रिजल्ट कैसे लेकर चलना है ये देखना। आपका क्या है स्टूडेंट आपका कि ये इवन इसका, ठीक है, और ये आप लोगों का रिजल्ट यहां से जो आपकी हाफ वेव सिमेट्री से था कि आपका क्या निकल के आ जाएगा स्टूडेंट आप लोगों का कि सेकंड HARMONICS जो होगा, भाई ये इवन है तो ये कैसा होगा आप लोगों का, एग्जैक्टली इक्वल्स टू जीरो होगा कि सेकंड HARMONICS जो निकल कर आएगा दैट इज जीरो, ठीक है, कि कोई भी सेकंड हार्मोनिक एग्जिस्ट नहीं करेगा। और कारण क्या है स्टूडेंट इस बात का, क्योंकि सेकंड या टू जो होता है वो एक इवन नंबर है, और यहाँ हाफ वेव सिमेट्री फॉलो होने के कारण यहाँ पर जो सिर्फ HARMONICS होंगे वो सिर्फ और सिर्फ ऑड नंबर के होंगे। अगर ये फिफ्थ नंबर का, एट्थ नंबर का इस तरह से क्वेश्चन को पूछता तो फिर बात अलग थी, तो ये आ जाएगा आपका आंसर। अब बताइए जरा किसी को अगर कोई डाउट है, भाई किसी स्टूडेंट का कोई डाउट है तो बताइए। जनरल सा इस तरीके का क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है, जो हम लोगों को सॉल्व करना होता है, ठीक है। बस थोड़ा सा चीजों को ध्यान से समझते हुए चलना है, ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ बहुत अलग सी चीजें हैं। अब यहाँ से क्या निकल कर आया है, कुछ रिजल्ट भी हमारे सामने पर है, चाहे इस क्वेश्चन से देखो चाहे इस क्वेश्चन से देखो कि अगर सिग्नल इवन है, ठीक है, ध्यान से सुनना कि सिग्नल इवन और हाफ वेव सिमेट्री को फॉलो कर रहा है, तो इवन और हाफ वेव सिमेट्री को फॉलो कर रहा है तो वहां पर सिर्फ ऑड HARMONICS होंगे कोसाइन के। अगर वो ऑड और हाफ वेव सिमेट्री को फॉलो कर रहा है तो सिर्फ ऑड HARMONICS होंगे साइन फंक्शन के। तो नोट करके फटाफट से एक बात।